मेरे साथ जो विजुरू बैठा है उनको साप ने काटा है और काटने के बाद मेरे साथ में है तो आज ही काटा है मेरे साथ में है तो उनको कुछ नहीं हुआ इसका मतलब है यह हस्पतल में नहीं मेरे साथ में है तो उनका परिवार भी हमारे साथ में है यहां से शोरी गवने यहां से तक्रिवां 30 किलो मेंटर दुरी पर जंगल एरिया आता है और वहां पर खेत में काम करते हैं उनको सापने काट ले हैं तुमसे नाव किसा है? नागे शरम चिंदरपाटी साप दिशला ने तुमाला? साप दिशला किसा है? मैं चावले नंदर दिशला? नागे अचाने काम करताना चावले नंदर तुमाला? आशा जाए जात्ती वड़ी दुमाला पट्टिम पड़व पनेया है आपको के से पताँ चेला? यह पर वहां ने काए है यह तो पाड़े गर्मारेशनी यहां पर जो खानापुर तालुक आता है वहां पर बहुत पाइमारे में में लेक्चेर उगर होती है भूस सारा बदलाव में ने देखा तो उनका मैं इसके लिए मतलब तारीप करना चाहूंगा कि उन्होंने उनके मन में पहला क्या आया हस्पता जाने का ऐसा मंत्र तर जड अब बूटी ऐसा पुछाया नहीं आया तो यह बहुत बड़ी बात रहती है यह मतलब जानना परकना सब्सक्राइब जो बोलते यह जरूर है कि हां काटने के बाद और एक बात आपको एक पिताजी घर आये उसके बाद पता चला यह डरे थे थे खोड़ा दरे थे तो आप कि इनको तो कुछ ैसके बात मैं मेरे दोसके पाडल के यह प्यार उसके बाद मैं अपका क्या नग2017 कि अवक्त में अरंगल गए थे ना तो खाना पूर में भी आस्तबार है एसका और हम चालने सरकार चाहे तो हर क्वाव में के सब्सक्राइब क। जो वहां पर रहता है हमेशा गाव में रहने वाला दोक्टर उनको ट्रेनिंग देखके यह परमिशन दी जा सकती है और वो इलाज करके सूची इतना किया तो भी गाव में से बाहर जागे की बाद जो मर रहे पेशन जान जाड़ी है वो बज सकती है और यह आसानी से मतलब सर कांटक्ट हुआ और उन्होंने यह जरूरी समदा कि हमारे दोस्ते जो मैं आना चीठी हूं तो एक राय ले ले और उन्होंने मुझे बताया तब शायद यहां अभी गंटा पहले मतलब सवादों वजे थे और उनको सापने काटाई लगबक साड़े गरा मजे बारा बज कर यहां से वो अन्देवेग आँ जा रहे तो मेरे पास आए लेकिन यह बात आप से हम क्यों शेयर कर रहे एक तो जहरीला सापने नहीं काटाता यह सबसे बड़ी बात है और उसमें भी आपको डॉक्टर के पाँ जाना जरूरी होता है जड़ी बुटी जहान फूंक मंतर तं कि ना मरे आपको शेयर पी एलाइज ऑक्टर करते हैं मन से अब मर रहे तो आपको बचाने कोई नहीं सकता तो यह आपके आंदर इच्छा सकती होना बहुत ही जरूरी होता है जरूरी होता है तो यह अच्छी तरह से वह जख़म है आपके साथ शेयर करेंगे मतलब कैसे दि यहां पर सबको बता रहा हूं है दस मिन से मतलब उसका लक्षन सेंटम्स जो होते दिखने शुरू होने चाहिए जैसे कि आपको के सामने असका जालत माला अंदारी चकर अइसा कोई भी लक्षन और आप ज्यादा डर जाएंगे तो यह डर के डरने के बाद यह लक्षन जो है तो क्या होगा जखम हो जाएगी और कुछ होगा ही नहीं यह आसान में बता रहा हूं लेकिन विशेले साब ने काटा तो मैं वीडियो लंबा बन जाएगा इसलिए मैं आम तोर पर जो बातिया है ज़रूरी वह मैं बता रहा हूं दस मिनट में चक्कर आना सर भारी होना आपको के समने दुंदला चाना और आपको बोलने के लिए दिक्कत आ जाना जहां पर काटा है वहां पर हल्की से सुजन आना शुरू हो जाती है दर्द देना शुरू हो जाता है जहां पर काटा है वहां पर पानी मिश्रित खूल नि है और तीजिसी तुजर स्वज़न बढ़ने के बाद आपको अपको इस कि धुन्दा चरने लगता है और आपके हरत बर की जैसे वहले के तो मतलब चलने के लिए प्रावलम आ जाता है और जैसे जैसे वक्त बढ़ता है है वहां पर सुजंग्तीजी से बढ़ जाती है वो जगह काली और धरद बढ़ने लगता है यह टहकी हुद पर पर्ले नेख्रोश मोड़ी जठाए और उसको असने लेकिन उसके उपर दवाई एक है एंटी स्नेक वेनों तो मैं अब इसमें रोकना जोंगा तो अब बताए मुझे कि कौन से साप से दर्दनाक मोथ होती है वो तो साप ने जहर कितना चोड़ा है उस पे उपर ये डिपेंड है लेकिन करेत करता है ना करता है ये आसान मोथ भी अगर आप कोमा में बेहुश हो जाते तो उसमें ही मर जाते है पता है नहीं चलता है कि तो ये बात होती है डर तो हमेशा रहता ही और रहना चाहिए लिकिन गौनसोंगरा गटेगा और आपको धिरे-धिरे मानने लेगा और इंसान को लेगा तो अच्छा है तो ये सब होता कि डॉक्टरों कोई इलाज करना पड़ता था लेकिन अभी उसके साइड इपे बहुत ही कम होते जा रहे और उसमें और नया तंत्रदेंट जूड़ रहा है तो और भी ज्यादा मतलब मैंने जो पहला इंजिक्शिन लिया था साप कटने के बाद और और आखरी बार जो 2017 मे पीले ज्यादा तिन जीशी होना बहुत ही जरूरी होता है अला पहले आपको साप उने काटा यूटुब पर आने के बद साप उने काटना बंद कर दिया यह यह अच्छी बात है रिटके दफ्शर्द जो है उनका अशिरवाद है या प्यार है और हम जिन्दा है तो इनका इनकी तारिफ करने इसलिए जरूरी है, उमर पैसर साल है, खेती में काम करना जरूरी होता है, हर जगे वह गनबुट चोग होते हैं, वह इसमाल नहीं कर सकते हैं, और किसान को नमगे पेर खेत में उतरना पड़ता है, और हर वक्तों जाचने की जगा भी नहीं रहती, तो यह करना ही पड़ता है लाक हुं में एक बार ऐसा हो जाता है लेकिन इसलिए कोशिश है। आप फोड़ा सा संभल कर काम किजिएगा अपना हाथ पाऊँ परता है कहां पर हो ग्रहां संभल कर काम किजिएगा और पrans sellers किजिएगा इन्होंने फ्म किया थोड़ा देर हो गया, यह धरीला साप करता है, तो खतर नग, मैं श्रेह नहीं लूँगा, खतर नग हो सकता है, लेकिन कभी भी साप या एक्सपर्ट कोई नजदिक है, तो उनको तुरंत फोन कीजिए, और पैचाने कोशिश कीजिए, यह तो कोशिश आप भी कर सकते हैं, कि यह मुझे काटा है, कौन से साप ने काटा है, लेकिन सबसे बड़ी बात, काटा है, धहरीला हो या ना हो, लेकिन मैं उससे लड़ूंगा, मैं उससे जितूंगा, मैं नहीं डरूंगा, इतना इंसंत नहीं कर सकता है, उसके बाद साइन्टिफिक एलाज करना, जरूर यह उ 90% लक्षन पहले 10 मिंट में दिखना शुरू होना चाहिए तो उनको काटा है और एक बार उनका यह लेंगे और वीडियो यह पुरोखना पड़ेगा सच्च पाई दिखना बीन विशेले साब ने काटा है अब धुनना भी मुश्किल हो रहा है सिर्फ तीन चार तीन गंटे हुए है मतलब दाद बहुत नुकी ले रहते है और लंबी दूरी तक इसा काटा तो ब्लेड में मारा जैसा वार हो जाता है तो पता चलता है अब बोनस अगर बड़ नाग ने भी काटा है तो भी इतना पाउं पूरा हो जाता था और जहांपर से काटा है वहां पर यह जगा पूरी काली जैसी दिखाई दीती थी अगर फरक देख सकते है दोने मतलब पेर कुछ फरक यह नहीं देख रहा है तो यह आपर देखना लगाए है आइसा साफ है ओ देखा लेकि नहीं पहिचाना और काटने के बाद जो लक्षन होते या वहां पर जो काटा है वहां पर जो जगा कैसी है तो इनको भी डरने की ज़रोत नहीं थी शुकर है उन्होंने एक्स्टडरिंग ना दिखाते हुए उंगली पहले काटी फटो ऐन्होंने बहुत बड़ी है उन्होंने उंगली ने काटी तो यह बहुत अच्छी है तो दर्कर हांं किसानों के पास ने के लिए मतलब खेत में काम करने के लिए रहता है तो उसने मतलब उसको शापने काटा आते वक्षाम के वक्त तो उसका किया क्या हैं जब मीं घर presentation लेकिन वह पूरा उसने काट ले हैं और सेटिक में हो सकता है और उसकी जान गाजा सकती है बस उसको बाढ़ सकते हैं और हम अस्कादल जाकर चकप कर सकते हैं यह बात सही रहेगी तो ऐसा नहीं करना है तो शुक्र है कि उन्हें ने जल्दी कॉंटक्ट किया अनन जी को और सापके बारे में जानकारी लिए तो एक टेंशन कम हुआ लगता है उनसे ही जाननी की करें तो आपको क्या लगता है अभी मतलब पहले तो अप इतने टेंशन में थे अभी तो अब लोगों को क्या बोलना चाहेंगे अगर आप सबको किसी को कारता है तो जल्द मतलब आप किसी एक्सपर्ट किराई ले सकते जैसे कि आपने अभी ली बारबर नहीं इसा कुछ हो गया तो तुरंत एक्षवर से जान कर लिए तो आपने क्या क्या हम अपने वेया इसा ही किम किया तुरंत पहला थोच हुस्पिटल को गये होस्पिटल से थोड़ी कुछ प्रसेर्शेट करके उदर से जलास्परचल बेज दिए लेकिन अधर थोड़ा प्राब उसके बाद में पता जलाओ उनके अनिगली बोड़े उसके बाद के उनके से बात हो के अधियां में टेंचन फ्री होगे मतलब आप भी अगर आएसी कुछ वार्दाते घड़ जाती है तो आज पास के सर्पमित्रों को या फिर किसी एक्सपर्ट की राज ले सकते जैसे कि उन्होंने आनजी और निर्जरज से कॉंटेक्ट करके उसके बारे में जानकारी लिए उमेद है आपको ये वीडियो बहुत किसा मने लादे रहेंगी फिलाद धन्यवत